हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल easymethod में स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। आज फिर से आपके साथ बहुत अच्छा आइडिया लेकर आई हूँ। एक कपड़े के पीस और दो चूड़ियों से हम जिसको बनाएंगे। तो हमारे पास देखिए, जब भी हम कुर्ती स्टिच करते हैं या सूट स्टिच जब करवाते हैं तो उसमें से ऐसे छोटे-छोटे कपड़े के पीस बच जाते हैं। अगर आप टेलर से भी करवाते हैं तो आप उनसे ये पीस ले सकते हैं। ये देखिए, ये ही मैंने एक कुर्ती स्टिच की थी, उसमें से ये कपड़ा बच गया था। ये जहाँ से है ट्वेल्व इंच और जहाँ से है एटीन इंच। ये मेरे पास इतने साइज़ का पीस है। तो मैं इसका ही आपके साथ बहुत सुंदर आइडिया शेयर करती हूँ। ये कपड़े की बैक साइड किया और उसके ऊपर हम प्लास्टिक शीट, शॉपिंग बैग या चावल आटा बैग से पीस कट करके ले सकते हैं। तो इसके जहाँ रखते हुए देखिए चारों साइड सिलाई लगाकर इस पीस को हम तैयार कर लें। तो जहाँ पर देखिए मैंने सिलाई लगा दी है, तो ये मेरे पास पीस एक बन के तैयार हो गया। तो अब सेम साइज़ का मैं एक और लाइनिंग का पीस लूँगी। ये देखिए, ये मैंने ली है, इसके ऊपर एक और, और कपड़े का पीस ऐसे रखना है। इसके ऊपर जो मेन फैब्रिक था उसके टॉप साइड पर ऐसे रखते हुए दो साइड हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस साइड और इस साइड सिलाई लगानी है। तो ये मैं सिलाई लगा देती हूँ। जहाँ पर देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब देखिए दो साइड से ये ओपन है। तो एक कॉर्नर से देखिए ऐसे पकड़ते हुए हमने इसको फोल्ड करना है। दे-, देखिए ऐसे डबल फोल्ड करके सिलाई लगानी है। ये देखिए ऐसे थोड़ा कपड़ा अंदर को करेंगे और फिर एक बार और फोल्ड करके सिलाई इसके ऊपर लगाएंगे। दोनों साइड हमने ऐसे ही सिलाई लगानी है। तो मैं ये सिलाई लगा देती हूँ। ये देखिए दूसरी साइड भी हम ऐसे ही डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। जहाँ पर देखिए मैंने दोनों साइड सिलाई लगा दी है। ये देखिए ऐसे सिलाई लगाकर तैयार हो गया। अब देखिए ऐसे हमने इसको कपड़े के पीस को ऐसे देखिए रखना है। मेन फैब्रिक एक साइड आएगा और लाइनिंग का पीस एक साइड आएगा। ये देखिए ऐसे हमने कपड़े को रखना है। ऐसे देखिए सेट करते हुए अच्छे से रख दें। तो यहाँ से देखिए लिया है मैंने वन पॉइंट फाइव इंच और दूसरी साइड से भी वन पॉइंट फाइव इंच का एक बॉक्स तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए ऐसे, और इस साइड भी वन पॉइंट फाइव लेते हुए ही ये बॉक्स तैयार करना है।
तो जो दूसरी साइड था जहाँ पर भी हम ऐसे ही बॉक्स तैयार करेंगे। ये देखिए जहाँ पर भी 1.5 लेते हुए बॉक्स तैयार करने हैं। तो इनको अब मैं कट कर देती हूँ। ये देखिए ऐसे कट कर देती हूँ। ऐसे ही छोटे छोटे कपड़े के पीस से हम बहुत सुंदर और प्यारी चीज़ें तैयार कर सकते हैं। ये जो चीज़ें हम बना लेते हैं काफ़ी काम आती हैं। ये देखिए मैंने चारों साइड से ऐसे पीस कट कर दिए हैं। अब जहाँ पर देखिए पहले यहाँ से देखिए टू इंच छोड़ते हुए ये देखिए ऐसे मेन फैब्रिक की साइड से टू इंच पर मैंने ये निशान लगाया और जहाँ पर सिलाई आएगी। ये देखिए इस इस साइड भी सिलाई आएगी और इस लाइनिंग को भी टू इंच का छोड़ते हुए फिर सिलाई हमने लगानी है। ये देखिए जहाँ से लेते हुए जहाँ सिलाई आएगी और इस साइड जहाँ तक सिलाई आएगी। तो ये मैंने देखिए सिलाई लगा दी है। ये देखिए जहाँ से ओपन है, ये देखिए दोनों साइड ओपन है। अब जो कॉर्नर हमने बनाए थे देखिए ऐसे पकड़ते हुए इसका बेस तैयार करना है। ये देखिए ऐसे पकड़ते हुए मैं जहाँ पर अभी पिन लगा देती हूँ तो यहाँ पर सिलाई लगाऊंगी। तो हम ऐसे ही आसान तरीके से ये बना सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा है मैं उनका दिल से धन्यवाद करती हूँ। ये देखिए ऐसे ही मैं पहले पिन लगा लेती हूँ इनके कॉर्नर पर, फिर इनके ऊपर सिलाई लगाती हूँ। ये देखिए चारों साइड मैंने पिन लगा दिए, अब मैं सिलाई लगा देती हूँ। ये देखिए मैंने जहाँ पर सिलाई लगा दी है। तो आप देखिए इस कॉर्नर को पकड़ते हुए एक साइड से और दूसरे को ऐसे मिलाते हुए इसके ऊपर देखिए ऐसे रखना है और सिलाई लगानी है। ये इसके ऊपर सिलाई आएगी। तो जहाँ पर अभी मैं पिन लगा देती हूँ और दूसरे साइड भी हमने ऐसे ही सेम करते हुए सिलाई लगानी है। ये देखिए दूसरे साइड भी ऐसे कॉर्नर को पकड़ते हुए जहाँ पर रखते हुए सिलाई लगा दें। ये देखिए इस साइड सिलाई आएगी। ये देखिए मैं सिलाई लगा देती हूँ। जहाँ पर देखिए मैंने सिलाई लगा दिया, अब इसको कर लेती हूँ सीधा। ये देखिए सीधा मैं कर लेती हूँ। तो ऐसे ही जब हम ये चीज़ें मार्केट में लेने जाते हैं तो काफ़ी महंगी मिलती हैं। अगर हम ऐसे घर पर बना लेते हैं तो बहुत आसान तरीके से बन जाती हैं और हमारे काफ़ी पैसे की भी बचत होती है। क्योंकि अगर हमने ऐसे सूट स्टिच किए हुए हैं तो उनके साथ हम ऐसे हैंड बैग अपने लिए खुद ही बना सकते हैं। ये देखिए अब मैंने सीधा कर दिया, जो लाइनिंग थी वो बीच को करते हुए ये देखिए ऐसे इसके ऊपर टॉप सिलाई भी लगा दें, जहाँ पर देखिए ऐसे बन के तैयार हो गया।
तो जो लाइनिंग थी वो बीच को चली गई और देखिए ये एक छोटे पीस से भी कितना सुंदर हैंड बैग बन के तैयार हो गया। अब इसके ऊपर देखिए आपके पास कोई भी बेकार चूड़ी है। चूड़ियों के जो सेट होते हैं बीच में से कभी-कभी टूट जाती हैं। हमारे पास जब दो तीन पीस बच जाते हैं हम उनको फेंक देते हैं, बट जहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं ये दो चूड़ी लगाकर हम हैंडबैग बहुत सुंदर तैयार कर सकते हैं। इसे देखिए ऊपर वाली साइड से हमने प्लेट ऐसे डालते हुए ऊपर से थोड़ा इकट्ठा कर लेना है और उसके बाद इसके देखिए बीच में चूड़ी रखते हुए कपड़े को ऊपर से निकालते हुए बैक साइड पर हम ऐसे देखिए स्टिच कर दें। ये हम सिलाई मशीन से भी सिलाई लगा सकते हैं, हाथ से भी, सुई धागे से भी लगा सकते हैं। इस साइड सिलाई लगा देती हूँ और दूसरी साइड भी जो दूसरी चूड़ी है उसको ऐसे ही हमने लगाना है। तो ये बहुत सुंदर एक हैंड बैग बन के तैयार हो जाता है। तो इसमें काफ़ी स्पेस भी है, इसमें हमारा सामान जो भी हम फ़ोन रखना चाहते हैं वो भी आ जाएगा और मेकअप का सामान रखना चाहते हैं वो भी इसमें आ जाएगा, हैंकी आ जाएगा। और ये देखिए कितने छोटे एक कपड़े के पीस से हमने हैंड बैग तैयार कर लिया और देखने में भी काफ़ी सुंदर है। तो जहाँ पर देखिए मैंने सुई से चूड़ी को अटैच कर दिया है, तो दूसरी साइड में चूड़ी लगा देती हूँ। ये देखिए दोनों साइड मैंने चूड़ी लगा दी है और एक ये मेरे पास मोती की माला थी तो उसको भी देखिए ऐसे मैंने सुई की हेल्प से लगा दिया है। तो ये देखने में और भी सुंदर बनके तैयार हो गया। तो हम ऐसे ही ये तैयार अपने लिए कर सकते हैं। जिनको सिलाई नहीं आती वो भी इस आसान तरीके से ये बना सकते हैं।